नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। फुटबॉल के एक मशहूर खिलाड़ी क्रिस्टियानो Ronaldo ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उनके सामने जो कार्बोनेट ड्रिंक्स की बोतल रखी थी उसको हटा दिया और पानी की बोतल लहराते हुए पानी पीने पर जोर दिया। इससे वो जिस कंपनी की बोतल वहाँ पर रखी हुई थी उसके शेयर काफ़ी बुरी तरह गिर गए। इसके बाद खिलाड़ियों की सेहत पर ड्रिंक या फास्ट फूड के सेवन से जुड़े खतरों को लेकर एक बहस सी छिड़ गई है कि खिलाड़ियों के लिए कौन से ड्रिंक्स बेहतर हैं और कौन से जो खाद्य पदार्थ हैं या फिर पेय पदार्थ हैं वो बेहतर हैं। तो इसी के बारे में आज हम जानेंगे कोल्ड ड्रिंक्स का शरीर पर कितना बुरा असर पड़ता है और साथ ही हम जानेंगे कि फास्ट फूड जो हम खाते हैं, चिप्स वगैरह, उनका भी शरीर पर कितना बुरा असर पड़ता है। एज ए प्लेयर हम इसे जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे पहले प्रश्न के साथ कि कार्बोनेट ड्रिंक पीने से क्या होता है। यह ड्रिंक्स पीने में पीने से उसमें घुली कार्बन डाइऑक्साइड पेट में गैस के रूप में परिवर्तित हो जाती है। यदि हम कार्बोनेट ड्रिंक्स पीते हैं तो इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड रहती है वो पेट में गैस बन जाती है। इससे पेट फूलता है, बार बार डकार आती है और व्यायाम के दौरान कार्बोनेट ड्रिंक पीना ठीक नहीं होता क्योंकि इससे पेट में गड़बड़ी हो सकती है। क्योंकि जब आप कार्बोनेट ड्रिंक पियेंगे तो उससे आपके पेट में गैस बनेगी जिससे आपको पेट गड़बड़ हो सकता है। तो ये इसकी समस्या है। और अगला जो प्रश्न उठता है वो ये उठता है कि क्या कार्बोनेट ड्रिंक्स से प्रदर्शन पर असर पड़ता है। कभी कभार यदि हम कार्बोनेट ड्रिंक्स पीते हैं तो प्रदर्शन ये बढ़ने में सहायक होते हैं और कभी कभी रिकवरी भी इनसे थोड़ी तेज़ हो जाती है। यदि हम चोट वगैरह से जूझ रहे हैं तो इनसे रिकवरी हो जाती है, यानी कि थोड़ा दर्द में आराम मिल सकता है इनसे। इसके अलावा डाइट ड्रिंक्स लेना क्या सुरक्षित है? तो सोडा कंपनियाँ मिठास के लिए अधिक मात्रा में फ्रुक्टोज सिरप का इस्तेमाल करती हैं, लेकिन ये शुगर, मस्तिष्क, हार्मोन्स और इंसुलिन को प्रभावित करती हैं। अगर हम डाइट सोडा भी लें तो यह वज़न बढ़ा सकती हैं, जो एथलीट के स्वास्थ्य को प्रभावित करती हैं। तो डाइट ड्रिंक्स भी हमारे लिए खतरनाक है क्योंकि इससे इसमें जो फ्रक्टोज की मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है, इससे हमारे मस्तिष्क के हार्मोन्स और इंसुलिन प्रभावित होते हैं। और यदि हम इसके इसके अलावा यदि हम डाइट सोडा भी लें तो वो भी हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक ही है। अगला जो प्रश्न उठता है वो उठता है कि क्या गैर कार्बोनेट ड्रिंक्स इसके बजाय बेहतर विकल्प हैं? तो गैर कार्बोनेट ड्रिंक्स के मुकाबले कार्बोनेट ड्रिंक आंत में ज़्यादा देर तक रहती हैं।
इस वजह से खेल से पहले ही नहीं बल्कि खेल के बाद भी इसे पीना ठीक नहीं होता है, क्योंकि ये कार्बोनेट ड्रिंक्स जो होती हैं वो हाथ में ज़्यादा देर रहती हैं तो उससे आपके हाथ को जो पानी मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है और ऑक्सीजन भी नहीं मिल पाती है। इसके बजाय पानी या इलेक्ट्रोलाइट ड्रिंक मांसपेशियों को पानी पहुंचाने के लिए बेहतर विकल्प है। आप गैर कार्बोनेट ड्रिंक्स के आधार के बजाय यदि आप इलेक्ट्रोलाइट ड्रिंक्स या फिर पानी ही लिए, सादा पानी, तो वो आपकी मांसपेशियों तक जल्दी पहुंचेगा और आपके स्वास्थ्य पर ज़्यादा बुरा असर नहीं पड़ेगा। ड्रिंक्स के ही बारे में जो एक प्रश्न और उठता है बच्चों के स्वास्थ्य के बारे में कि ड्रिंक्स का बच्चों के स्वास्थ्य पर क्या असर पड़ता है, तो इस तरह की ड्रिंक्स में नमक चीनी की मात्रा ज़्यादा होती है, जो स्वास्थ्य के लिए वैसे ही ख़तरनाक है। इससे बच्चों के किडनी के विकास पर असर पड़ता है। उनकी उम्र के साथ जो उनकी किडनी का विकास होना चाहिए वो नहीं हो पाता है। यदि बच्चे इन ड्रिंक्स का सेवन नियमित तौर पर करते हैं तो इससे कम उम्र में मधुमेह होने का खतरा भी बढ़ जाता है, क्योंकि एक तो इसका सेवन करने से नमक चीनी जो इसमें ज़्यादा होती है, इससे उनके किडनी का विकास प्रभावित होता है, साथ ही उनमें कम उम्र में मधुमेह होने का खतरा भी बढ़ जाता है। तो बच्चों के स्वास्थ्य के लिए भी ये हानिकारक है। अब हम अंत में जानते हैं कि क्या चिप्स जैसे फास्ट फूड भी हानिकारक हैं। तो आलू के चिप्स में केमिकल की मात्रा अधिक होती है। आलू के जो चिप्स आते हैं उनमें केमिकल की मात्रा अधिक होती है। इससे शरीर में एक्रिलामाइड रसायन सीधे प्रवेश करता है। चिप्स में मौजूद नमक से भी एथलीट के हृदय पर बुरा प्रभाव पड़ता है। ज़्यादा नमक ब्लड प्रेशर बढ़ाता है। इससे स्ट्रोक, दिल का दौरा व अन्य दूसरी बीमारियों के अलावा किडनी पर भी असर पड़ने का खतरा रहता है। यानी कि जो हम आलू चिप्स रहते हैं उसमें केमिकल रहता है, एक्रिलाइट नामक रसायन, वो हमारी बॉडी में सीधे प्रवेश करता है और इसमें नमक भी ज़्यादा होते हैं चिप्स में, जो कि एथलीट यानी कि हृदय पर, एथलीट के हृदय पर बुरा प्रभाव पड़ता है इससे। और नमक यदि हमारे शरीर में ज़्यादा होगा तो उससे हमें स्ट्रोक आ सकता है और दिल का दौरा पड़ सकता है और दूसरी किडनी से संबंधित बीमारियाँ भी हो सकती हैं। यानी कि फास्ट फूड जो हम खाते हैं चिप्स वगैरह, वो भी हमारे लिए हानिकारक ही है। तो कृपया करके हमें इन सब चीज़ों से दूर ही रहना चाहिए। ठीक है, धन्यवाद, शुक्रिया।